कि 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 ह्यूट सल है कि व Hakim somewhere को बाकिक है कि लीक बनना चाहता है अहुंआ प्रिषिक नॉलेज नहीं होती है कि हम सब पाप्रोटती है कि अब को बताने वाट हुआ हुआ склад आप आप वीडियो को फुरक फुरक देखेगा बिलकुल इसकी ना करें अगर आप इंटरनेट पर आप इसे बहुत सारी वेबसाइड मिल जाएगी यहां पर आप सबसे पर आपको जो भी सिखाई आती हो एक एडवांस लिवर पर होती है आपको चीज समझ नहीं आती क्योंकि आपको है कि कुछ बेसिक नौलज़ के बारे मजानकारी नहीं होती है अब आप फ्रेंड्स अगर आप हैकिंग सीखने चाहते हैं है कर बनना चाहते हैं आये मैं आपको बता देता हूं कि आपको कौन कौंस्यासी बेसिक चीजों का नौलेज होना चाहिए नंबर वन कम्प्यूटर नौललेज, हैकइंग सेखने के लिए सबसे पहले आपको computer के Basic Knowledge के बारे हें पता हो ना चैय sh pod जैसे की computer what internet में कसे access करते हैं, computer में data command क्या होता ये कैसे काम करता है data जितने भी सारे है command होता है वो कैसे कर सकते हैं कप्यूटर के बारे में इस सब knowledge आपको पहले से होनी चाहिए नमबर टू, programming language, programming language अगर आप hacking सिखना चाहते हैं या फिर hacker बनना चाहते हैं तो ऐसे हमें आपको सुरुवात में कुछ programming language के बारे हम पता होना चाहिए जैसे की htms, php, ruby या फिर c language भी आप सीख सकते हैं अगर आपको इन में से एक भी language के बारे में नहीं पता तो आपको hacking सिखने में कहीं मुस्किलों का सामना करना पड़ सकता है आपको सुरुवात में कम सी कम एक या दो language के बारे में पता होना ज़रूरी है अगर आपको hacking सिखना चाहते हैं और सुरुवात नेटवर्किंग के बारे में पता होना चाहिए जैसे की tcp, it क्या होता है, sub network क्या है, tail network क्या है, it before क्या है, ipb6 क्या है, tolopali क्या है, router क्या है, switch क्या है इस सब चीजों के बारे में आपको knowledge होना बहुत जरूर advanced level पर आपको इस सब चीज नहीं सिखा आजाता, इस सब चीज एकदम basic चीज है, इसलिए आपको advanced level पर hacking सिखने से पहरे आपको इन सब चीजों के बारे में पता होना जरूरी है नमबर फोर, Linux अगर आप hacking सिखना चाहते हैं तो ऐसे में आपको सुरुवात में Linux operating system और Linux के बारे में ज़रूर पता होना चाहिए मिना Linux knowledge के आप किसी भी तरह से hacking को नहीं सीख सकते इसलिए क्योंकि जो भी hacking tools बनाया जाते हैं इनमें आप Linux में बना सकते हैं इससे आप window operating system में नहीं बना सकते हैं इसलिए आपको सुरुवात में Linux operating system और इसके programming language के बारे में पता होना चाहिए इसलिए आपको कोई भी तरह की website hack करने के लिए आपको database के बारे में knowledge होना चाहिए इसलिए आपको सुरुवा आपको database के बारे में जरू पता होना चाहिए जिससे के आप एक अच्छे hacker बन सकें तो friends यह थी कुछ basic knowledge जिन्हें आपको पता होना चाहिए अगर आप hacker या फिर hacking सीखना चाहिए हैं तो इनके बारे में आपको पता होना चाहिए पर आप बिना किसी basic knowledge के डिवांस लेवर पर चले जाते हैं और वहां और वाचीन माय वीडियो खुट बड़ टेक्ड केर